एक सो दस करोड वरस तक राजया प्रियवरत ने इस मृत्तू लोक में सासन किया। इतनी बड़ी जिंदगी किसी राजया ने जी नहीं। सैयमी राजया था। भागवान सूर्यों मेडू प्रक्षणा कुर्वन लोका लोका चल परियंता मृत्यन प्रकास चाती। पहले के समय में 6 गंटे ही उजाला रहता था किसी जमानी में भागवजी में लिखाए। सुमेरू पहाड बीच में ऐसे चल के आ जाता था कि 6 गंटा ही बस दिन रहता। तो इनोंने क्या किया? इनोंने अपना रत सजाया। और सुर्व भगवान के पीछे पीछे जाकर के चले खदेर दिया सुमेरू पाड को एवं रात्री दिवभागम करोती जहां सुवै से ले करके साम तक 12 गंटे का दिन होने लगा। देखिए बहुत ध्यान से सुनिएगा पहले 18 गंटे की रात होती थी और 6 गंटे का दिन होता था। ना पता हो तो सुन लो भागवत में से। रात होती थी 18 गंटे की और दिन होता था 6 गंटे का। तो 6 गंटे में काम चलता नहीं था कैसे भी। सुमेरू पहाड बीच में पढ़ता तो प्रकास सब जगे पहुंचता नहीं था। तो इस राजा ने अपना रथ तैयार किया। इस ग्रंथ में लिखाएं कि ऐसा लग रहा था कि यह राजा कोई धरती बा दूसरा सूर्य प्रकट हो गया हूँ। तो उसमें 6 गंटे का दिन तो सूर्य भगवान ने किया। और 6 गंटे का जो दिन है वो राजा प्रिवरत ने किया। 12 गंटे का दिन हुआ, 12 गंटी की रात होई। उसके तत्पशा सूर्य देवताने का मैं तुम्हारी कर्मता के उपर अते प्रसन्न हूँ। और मैं अब वाइदा करता हूँ कि तुम्हारा काम मैं करूँगा। आसे बारे घंटे का दिन होगा और बारे घंटे की ही रात्री होगी ये राज़ा प्रिवर्थ ने ये सब किया है भागवत के स्पन्ने में लिखाए ये सब बाते कहीं बार की नहीं है यही की है एतत चक्रागड़ा करता अगस्ताने सब्त सिंधवा आसन इनोंने साथ परकम्मा पूरी धर्ती की की तदंतरस्ता भुवसप्त दूइपा साथ दूइप बन करके तैयार हुए पूरी दुनिया को जो साथ दूइप हैं वो महराजा प्रियवर्त ने दिये ये कथाएं मेरे लिए सुनाना जरूरी है कि हमारे पुर्वज हमारे पुर्खिक कैसे रहे जह संस्कृति में हम और आप जी रहे हैं ये सवभाग किसी की धर्म के प्रानी कोई मिला नहीं है ये संपून गटना ये सत्युकी है वर्डन है कि स्वहा भवासब्त दूइपा इन्होंने साथ दीप बना करके तैयार किये थे जिन साथ दीपों का नाम है जम्बू दीप, पलक्ष दीप, सालमली दीप, खुस, क्रॉंच, साक और पुसकर दीप क्या पुरु दूइपा गुडमान उत्रोत्रम भवुवा देवताओं ने इनकी बहुत बढ़ाई की इतनी बढ़ाई करी कहा कि जिस कार्य को परमात्मा करता है वह कार्य राजा प्रिवरतनी किया